नमस्कार मेरे सभी प्यारे प्यारे व्यूअर्स, और ये वीडियो उन सभी टीचर्स के लिए एक्सट्रीम हेल्पफुल होने वाली है जो अब कमेंट कर रहे हैं कि मैम father's day आने वाला है, school वालों ने कह दिया है कि नई एक्टिविटीज प्लान करो, अब father's day को लेकर अपने स्टूडेंट्स को आपको online class में एंगेज रखना है, कुछ बढ़िया सा प्लान करो जिससे बच्चों को मजा आए, पापा खुश हो जाए और मतलब सब कुछ ठीक ठाक होगा ना, तभी तो school की जो फीस है वो टाइम से आएगी। बहरहाल ये तो मजाक था, बट जेन्युइनली अगर ये चीज़ कि school अच्छा कर रहा है नहीं कर रहा है, ऑफलाइन तो हम लोग देखते ही थे, बट online class में बड़े ऑब्जर्वेशन पे रहता है क्योंकि पेरेंट्स की भी नज़र रहती है और उसी के हिसाब से school की रेटिंग चल रही है आजकल। जो school बहुत प्रेजेंटेबल है, बहुत एक्टिव है सभी सोशल प्लेटफॉर्म्स पे कि हम online class में क्या क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं इस कोविड में उसकी रैंकिंग उसी की वजह से ऊपर जा रही है। तो डेफिनेटली आप चाहे ट्यूशन टीचर हैं, school टीचर हैं, घर में मदर है, कुछ भी है, मतलब बच्चों को इस तरीके की एक्टिविटीज में एंगेज रखना आपकी जिम्मेदारी बन जाती है उसके होलिस्टिक डेवलपमेंट को ऊपर करने के लिए। बेसिकली father's day वैसे इन सब चीज़ों का मोहताज नहीं है, क्योंकि हमारे जो FATHER हैं उनके लिए हम हर दिन स्पेशल करें, रेस्पेक्ट करें, उनकी बातों को सुने, समझें। ये चीज़ अगर हमने बच्चों के जीवन में उतार दी ना तो बाकी एक्टिविटीज, मग बनाओ, कप बनाओ, पिज्जा बनाओ, ये सब रखी की रखी रह जाती है। बहरहाल फिर भी टीचर्स के लिए ये वीडियो एक्सट्रीम हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इसमें हम बात करेंगे ऐसी ऑनलाइन एक्टिविटीज जो हम अपने बच्चों को करा सकते हैं, online class में टास्क दे सकते हैं, जिससे डेफिनेटली इमोशनल बेस पे वो अपने पेरेंट्स के साथ मैं कहूंगी कनेक्ट हो पाएंगे। क्योंकि मदर्स डे की एक्टिविटीज में हमने FATHER को इन्वॉल्व किया था मैक्सिमम टाइम पर, और यहाँ पर जो एक्टिविटीज हम father's day के लिए प्लान करेंगे उसमें मदर्स को इन्वॉल्व करेंगे। रीजन क्योंकि हमें फैमिली अपने पेरेंट्स के साथ एक बॉन्डिंग भी जो है बच्चे की बनवानी है, ठीक है। तो let's begin this video. So हमारी फर्स्ट जो एक्टिविटी है वो इमोशनल बॉन्डिंग को लेकर है, है ना। तो उसमें हम यही टास्क कहेंगे कि पापा के बारे में घर के अलग-अलग लोगों से तीन लाइनें जो है, तीन स्टेटमेंट जो है हमें वो रिकॉर्ड करनी है। तीन स्टेटमेंट, दादी बोलेंगी पापा के बारे में क्या अच्छा है, तीन लाइन, दादा बोलेंगे, चाचू बोलेंगे, चाची बोलेंगी, मम्मी बोलेगी, और सबसे लास्ट में प्यारी सी क्लिप आपकी होनी चाहिए। कोई भी तीन लाइन जो है आपको अपने पापा के बारे में बोलनी है, ठीक है। और ये वीडियो क्लिप्स जो है इनका कोलाज जो है वो बच्चे से बनवाएंगे। जो बड़े बच्चों के लिए आप लोग बोल रहे थे ना कि एक्टिविटीज बताओ बताओ बताओ, तो इस तरीके की एक्टिविटीज बड़े बच्चों के लिए बड़ी अच्छी है, क्योंकि फिर वो सर्च करेंगे कि ऐसे कौन से सॉफ्टवेयर है जहां से एडिटिंग हो जाती है, कहां से क्लिप्स को मर्ज कर सकते हैं, कहां से बैकग्राउंड में सॉन्ग लगा सकते हैं। तो ये सब चीजें बच्चे को एंगेजिंग करेंगी, राइट डायरेक्शन में आप उसकी जो एनर्जी है यूज करें। और पापा के लिए तो भाई मतलब अमेजिंग हो जाएगा कि लोग उनके बारे में इतना अच्छा अच्छा सोचते हैं, मतलब वो तो पता नहीं क्या ही सोचे बैठे थे। इसके अलावा नेक्स्ट एक्टिविटी हो सकती है कि आप बच्चे से कह सकते हैं कि ब्यूटीफुल हैंडमेड कार्ड बनाओ, है ना, हैंडमेड होना चाहिए और वो handmade best out of waste हो। ऐसा नहीं है कि उसमें आप बहुत सारे ऐसे पेपर्स उठा लाएंगे जो बहुत महंगे महंगे होंगे। बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट से आप हैंडमेड कार्ड जो है बच्चे से बनवाएंगे, डेफिनेटली बहुत प्रेजेंटेबल रहेगा अगर ये टास्क देंगे।
इसके अलावा आप ऐसे वेस्ट मग होते हैं ना, कई बार मग टूट जाते हैं या कुछ हो जाते हैं, और डेफिनेटली हमारे पापा लोगों को क्या चाहिए, पेन होल्डर चाहिए, पेपर वेट चाहिए, है ना, ये सब चीज़ें क्योंकि जॉब करते हैं तो उनकी नीड की जो चीज़ है क्रिएटिव वे में बहुत सारे आइडियाज आपको गूगल पे मिल जाएंगे, बहुत सारी पिक्चर्स मिल जाएंगी, तो उनमें से कुछ भी पिक करके ऐसा कुछ बच्चे के लिए, बच्चे को आप कहिए कि ऐसा कुछ बनाना है जो बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट से आप मग बनाएंगे पापा के लिए, ठीक है, पेन होल्डर जो मग है या फिर स्टैंड है वो बनाएंगे, या फिर आपको पापा के लिए बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट से पेपर वेट जो है वो बनाना है। अलॉन्ग विद ये आइडिया हो गया। अगर आप चाहते हैं कि अलाउ करते हैं कि आपके जो ई लर्निंग ग्रुप्स हैं, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, जहां पर भी आप चीजें मंगाते हैं, वहां पर अगर आपके बच्चे फोटोज अलाउ होते हैं डालना फैमिली के, तो बच्चा जो है अपने पापा की बचपन से अब तक की सारी फोटोज का चुनू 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 से लेके बड़े होने तक की जितनी फोटो मैक्सिमम बच्चे को मिल सकती है उन सब फोटोज का एक कोलाज बनाए। और कितनी खुशी होगी पापा को देख के कि मतलब सारी फोटोज मेरी एक साथ, मैं ऐसे भी दिखता था, मैं ऐसे भी दिख, बहुत सरप्राइजिंग होगा ये बच्चों के पेरेंट्स के लिए। और कहीं ना कहीं आप एक इनिशिएट ले रहे हो कि इस online class के ही बहाने से ही, इस कोविड के ही बहाने से ही, क्योंकि पेरेंट्स के पास भी टाइम है, बच्चों के पास भी टाइम है, तो वो सब चीज़ें कर सकते हैं, घर में हैं बच्चे, तो बहुत सरप्राइजिंग वाला एक अच्छा सा गिफ्ट जो है आप उनके पेरेंट्स को दिला दोगे टीचर्स, ठीक है। तो just do for next best और एकदम फनी सी एक्टिविटी है ये कि आप ना बच्चे को टेन लाइंस लिखने के लिए दें, मी एंड माय पापा फॉर टेन डेज। या आप करके देखिए, हमारे एक बार टीचर ने हमें क्लास में रैंडम दिया था, हम लोग बहुत शैतानी कर रहे थे, तो हमारी टीचर ने हमें कहा था कि इसके ऊपर आपको लिखना है, फिफ्टी लाइंस दे दी थी, तो भाई फिफ्टी लाइंस लिखने में मतलब हमारा पूरा पीरियड निकल गया था और इतने दिमाग के घोड़े हम लोगों ने दौड़ाए थे, इतने फनी फनी कॉन्सेप्ट निकल के आए थे। तो ये बहुत ही अमेजिंग हो सकता है कि मी एंड माय पापा फॉर टेन डेज, अकेले रह जाएंगे, कोई नहीं होगा, आप और आपके पापा होंगे घर में, तो उसके ऊपर अकॉर्डिंग टू जो आपका चाइल्ड है ना, पीपीटी बनाने के लिए दे सकते हैं आप बच्चे को इसके ऊपर, ठीक है। पॉइंट्स लिखने के लिए अगर आपका बच्चा छोटा है तो आप उसे टेन पॉइंट दे सकते हैं, ट्वेंटी पॉइंट दे सकते हैं, थर्टी पॉइंट दे सकते हैं। बच्चा दिमाग लगाएगा दस दिन तक मैं और पापा होंगे घर में, क्या क्या कर सकता है, मतलब क्या क्या उसकी इमेजिनेशन हो सकती है। और जब वो इमेजिनेशन अपने पापा के साथ शेयर करेगा, मम्मी के साथ शेयर करेगा, तो अमेजिंग एक्सपीरियंस होने वाला है उनकी लाइफ। आप बच्चे से कह सकते हैं कि सभी बच्चे जो हैं अपने पापा के ऊपर एक अच्छी सी पोएम लिखेंगे, वो शेयर करेंगे। अदरवाइज एक अच्छा सा ब्यूटीफुल सा डांस जो है, जैसे मेरा फेवरेट ये गाना बहुत ज़्यादा है कि मेरे पापा चंदा ने पूछा तारों से, तो बच्चे बड़े भी हैं ना, बट अगर कुछ इनैक्टमेंट कर ले, कुछ ऐसा एक्ट प्ले कर ले घर में दो तीन भाई बहन मिलके अपने पापा के लिए सरप्राइज देने के लिए, और चाहे तो आप उसे अपने ग्रुप में भी मंगा सकते हैं, अपने जो आपके सोशल हैंडल्स है school के वहां पर शेयर कर सकते हैं कि हमारे बच्चे इस तरीके की एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो डेफिनेटली वो जो एक्टिविटीज होती है वो एक्चुअल इमोशनल बॉन्डिंग जो है वो क्रिएट करते हैं, इंस्टेड ऑफ जो फालतू की ऐसी होती है ना भौतिक वाली एक्टिविटीज कि आप ये करवा लो वो करवा लो, उनमें कुछ इमोशनल बॉन्डिंग नहीं है। आज की जो ये वीडियो है हमारी बेसिकली डेडिकेटेड इसीलिए कि ऐसी एक्टिविटीज हो जहां रियल में असली जो वैल्यूज़ हैं, फैमिली वैल्यूज़ हम बच्चे को वो सिखा पाए। ऐसी एक्टिविटीज़ टीचर्स जो है अपने स्टूडेंट्स के लिए प्लान करें। आप बच्चे से कह सकते हैं अब अनलॉक होनी चीज़ें शुरू हो गई हैं कि आप वन आवर स्पेंड करेंगे पापा के साथ वॉक करते हुए, ठीक है। हेल्दी एकदम एक्टिविटी दे दी आपको, एक घंटा पापा के साथ वॉक करनी है, एक घंटा। अब उस एक घंटा में वो बैठ भी सकते हैं। अब भाई अनलॉक होनी चीज़ें शुरू हो गई, पार्क में जाके थोड़ा सा खेल लेंगे, बैठ जाएंगे, यानी कंप्लीट वन आवर आपको अपने पापा के साथ स्पेंड करना है, कहाँ पर, एनवायरनमेंट के साथ। तो इस तरीके की ढेरों सारी एक्टिविटीज़, बस आपको ध्यान ये रखना है कि इन एक्टिविटीज़ में आप बच्चे को इमोशनल बॉन्डिंग सिखाएं, आप एक्चुअल में रेस्पेक्ट करना जो है वो सिखाएं पेरेंट्स को। ऐसी चीज़ें आपको इंप्लीमेंट करनी है। आप ऐसे टास्क दे सकते हैं कि एक दिन के लिए अगर आप पापा बन जाओ तो क्या क्या करोगे, ठीक है। तो ये एक्टिविटीज़ बच्चा बताएगा कि मेरे पापा क्या क्या करते हैं। कई बार ऐसा हो जाता है, ऐसे थॉटफुल रिएक्शंस निकल के आ जाते हैं कि पेरेंट्स को अपनी गलती का एहसास हो जाता है कि आप ये गलत करते हो, बच्चे के उस ऊपर जो है उस चीज़ का ऐसा इंपैक्ट पड़ रहा है। तो ये चीज़ें जो है कई बार आपकी गलतियां आपको सुधारने का मौका दे देती है। इस तरीके की एक्टिविटीज़ आप टीचर्स प्लान करिए, डेफिनेटली आपकी स्कूल की रेटिंग, आपकी रेटिंग और बच्चे और पेरेंट्स के बीच में जो इमोशनल बॉन्डिंग है वो तो भाई जबरदस्त रेटिंग से जाएगा ही जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये रियल एक्टिविटीज़ जो है आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई हैं तो आप लोग ज़रूर कमेंट में लिखिए कि आपको सबसे बेस्ट कौन सी एक्टिविटी लगी। और इसके अलावा अगर आपके भी कोई आइडियाज है, कोई कमेंट्स है, कोई थॉट्स है, कुछ एक्टिविटीज है, तो वो भी आप लोग मेरे लिए कमेंट सेक्शन में छोड़िए और प्यारे प्यारे से कमेंट्स करिए। ये कमेंट्स मैं शो कर रही हूँ, उससे पहले वीडियोस में जिन लोगों ने अच्छे अच्छे से कमेंट्स करे, ऐसे हर कमेंट जो है आने वाली वीडियो में मैं आप लोगों के शेयर किया करूंगी। तो आप लोग प्यारे प्यारे से कमेंट्स करिए, बहुत मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए इस तरीके से काम करने का। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो एक्सट्रीम हेल्पफुल रही होगी, वीडियो आपने लाइक भी कर दी होगी। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, guys do subscribe this channel and press the notification bell, तभी तो मेरी सारी लेटेस्ट वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी ना। Thank you so much guys, thank you so much for coming to my channel.